तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एक्स्प्लेइन फोर यू में दोस्तों आज क्लास टेंथ की प्रशनावली 3.3 का जो प्रशन 3 है उसका पहला कोशन हम सौलू करने जा रहे हैं प्रशन हमारे पास यह दिया है कि दो संख्याओं का जो अंतर है यानि कि अंतर मतलब की डिफ्रेंस यानि की माइनस यानि की डिफ्रेंस इनका तो दो संख्याओं का अंतर 26 है ओके और एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है ठीके एक जो संख्या है वो अगली वाली क तो उन संख्याओं को ग्याद करना है, मतलब उन्हें ग्याद कीजिए, तो हमें क्या है, दो संख्याओं दी हुई नहीं है, हमें उनको assume करना पड़ेगा, मानना पड़ेगा, कि एक संख्या X है, तो दूसरी संख्या Y है, तो चलिए कोशन का शुभारंब करते हैं, और लिख माना दो संख्याओं, X, Y है, ठीके, दोनों संख्याओं हमारी आ गई है, X और Y, तो आपका अंसर आ चुका है, X और Y, लेकिन आपको बस इनकी values निकालने के, इनकी fixed values क्या-क्या है, तो आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे, प्रश्न में हमें क्या कहा गया है, तो उसको लिखते हैं प्रश्नानुसार, अब हम प्रश्न में ही देखेंगे, हमें जो प्रश्न में दिया गया है, प्रश्नानुसार, वो हम लाइन मैथामेडिक्स में लिखेंगे, यहाँ पहले लाइन ही देखेंगे, क्या दिये, कि उ पहली और दूसरी संख्या का अंतर यानि कि माइनस कितना हो रहा है माइनस करने पर अंतर 26 है तो यहाँ पर बराबर 26 लिग दिया तो जो लाइन इनोंने हिंदी में दे रखी है उसको जो हमने mathematics statement की रूप में लिग दिया कि दो संख्याएं x और y का अंतर करा माइनस करा तो 26 आ गया ठीके दोस्तों यह हमारी पहली step complete हो गई अब हम देखेंगे प्रश्न और क्या कह रहा है ओके इसको हम समीकरण एक नाम दे देते हैं पहले यानि जो यह समीकरण है वो हमारा पहला समीक अब बाताई सर आगे कैसे बढ़े तो question को देखो और वापस से question क्या कह रहा है उस बात पे ध्यान देते हैं देखो question क्या कह रहा है पहले line तो हो गई कि दो संख्याओं का अंतर 26 है तो उससे हमने एक equation बना ली अब दूसरी line देखो दूसरी line में लिखा है एक संख्या तो हम यहां लिखेंगे फिर से प्रश्नानुसार क्या प्रश्नानुसार यानि फिर से हमने प्रश्ने के हिसाब से करना है जो भी करना है तो प्रश्नानुसार अगली line है आपकी एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है तो एक संख्या है X और दूसरी संख्या है Y त तो यहां पर अगला statement आ गया x बराबर 3y, यहां पर x की value हमें मिल गई 3y, तो यह आपका समिकरण 2 आप इसको नाम दे सकते हो, या डारेटली आप इसको value के रूप में भी रख सकते हो, तो यहां से सर हमारे डिमाग में एक बात आई, कि x की value 3y आ गई यह देखो न, एक संख समिकरण 1 में x बराबर 3y रखने पर, ठीके, रखने पर, हम यह x की value 3y, इसको समिकरण 1 जो हमने बनाई थी, उसमें रख देंगे, कि सर जहां पर भी हमें x दिखेगा, हम वह 3y रखेंगे, तो यहां पर देखो समिकरण 1 हम लिखेंगे, उसमें x की जगा 3y पूट कर देना फिर देखते क्या आता है, तो अभी तक हम कहां पर पहुंचे हैं, कि सर x की value 3y आ गई है, तो x की जगा 3y रखेंगे कहां, समिकरण 1 में, तो समिकरण 1 यह रहा, इसको वहां उतारेंगे, x-y बराबर 26, तो यहां दिया है x-y बराबर 26, अब आपने क्या बोला है, कि सर समि करण 1 में, x बराबर 3y रखने पर, तो जहां जहां भी x दिख रहा है, वहां 3y रख दो, सर यहां पर x दिखा, तो यहां पर 3y रख दिया, minus का y वैसा का वैसा है, और 26 भी वैसा का वैसा है, अब देखो, यह y और y जो same variable के हैं, वो आपस में घट सकते हैं, जुड सकते हैं गुणा हो सकते हैं, भाग हो सकते हैं, तो यहां पर देखो, 3y minus का y, यही तीन y में से single y गया, तो 2y बचे, 3y में से 1y गया, तो 2y बचे, बराबर 26 वैसा का वैसा ही, अब हमें y के value चाहिए, लेकिन हमारे पास 2y के value आ गई है, 26, तो इस 2 को यहां से हटाना पड़ेगा, तो 2 को मत लिखो, बाकी पूरी line वैसी की वैसी ही लिख दो, सर अब यह 2 कहां चला गया, तो 2 यहां पर गुणा में था न, तो वो बराबर के उदर 26 के भाग में चला गया, तो 2 से 26 का भाग दे दो, 13 बार में कट जाएगा, क्योंकि 2 एकम 2, और उपर भी 2 एकम 2, 2 तिया 6 तो y बराबर कितना आगया, 13 आगया, यह आगया आपकी एक संख्या, अब दूसरी संख्या कैसे निकालोगे, आपके पास 2 संख्या है थी न, एक थी x और एक थी y, तो आपने एक तो निकाल ली 13, अब दूसरी भी value निकालने पड़ीगे न, यानि की y की value आगया 13, अब x क value कैसे निकालोगे, देखो, x की value आप देखोगे, कोई सा समिकरन बना है x में, तो हाँ सर, यह जो है न, x बराबर 3y, यह आपका समिकरन 2, अगर आप उसको नाम दे दो, तो यह हमारे direct value बन रही है, इसकी x की, तो यहाँ पर यह y बराबर 13 समिकरन 2 में रखते हैं, y बराब यह राजों हमने बनाया x बराबर 3y, यहाँ लिख देंगे कि x बराबर 3y, x को वैसा का वैसा ही, बराबर 3 भी वैसा का वैसा ही, 3 और y की बिच में कोई चिन नहीं, तो हम गुणा का चिन मानेंगे, अब आपने बोला कि सर, y की जगा हमारे पास y की value है क्या, तो हाँ 13 रख देते हैं, और 13 और 3 का गुणा कर देते है, 13 तерм pushed 49 तो आपकी दोनों संख्याएं आ गई, एक आपकी X है और एक आपकी y है, तो यहाँ पर आपकी दोनों संख्याएं निकल कर आ गई आंकिक्रोफ में, ठीके, तो आपकी पहली संख्या है 49 संख्या है 13 तो आपका यह आखिद होगी कि अतवत संख्याएं X बराबर 49 और Y बराबर 13 होंगी तो दोस्तो वीडियो अगर अच्छा लागा तो वीडियो को लाइक कर देना प्यार जरूर से कमेंट कर देना और चैनल पे नगति चैनल को सस्क्राइब कर देना और आपने इस्टाग्राम पर फॉलो नह जादा ही जरुवत है दोस्तों तो thank you so much दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए